Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmacotherapeutics का नेक्स्ट चैप्टर dermatology, जहां पे हम लोग कुछ स्किन की बीमारियों के बारे में पढ़ने वाले हैं। तीन बीमारियां अपने कोर्स में है, psoriasis, एक्जिमा और स्कैबीज, ठीक है ना। तो सबसे पहला हम लोग उठाते हैं psoriasis. क्या होता है psoriasis? पी यहां पर साइलेंट रहता है, ठीक है, psoriasis पढ़ा जाता है इसको। तो dermatology है ना, जो डर्मा, डर्मा मतलब क्या होता है? डर्मा मतलब स्किन, डर्मा का मतलब क्या होता है? स्किन, और लॉजी मतलब उसकी स्टडी, ठीक है। तो psoriasis की अगर हम बात करें तो यहां पे देखो हम लोग देख पा रहे हैं कि कुछ कंडीशंस है हमारे पास, कुछ इस टाइप का कभी किसी का इन्फेक्शन देखा हो किसी ने, ठीक है ना, खाल इस तरह से हो जाती है, या जगह जगह पे ये दाने पड़ रहे हैं, स्पॉट से अलग अलग से पड़ रहे हैं, या इस टाइप से जिसमें पस भरा हुआ है, है ना, जिसमें ये क्या है, पस ये हाथों का है, ठीक है ना, ये पस सा पड़ गया है ये, या क्लीन है एक साथ रैशेस से ऐसे ऐसे पड़ रहे हैं इस टाइप से ये, और ये पूरा एक साथ पूरी स्किन की आ रही है, है ना, अलग अलग कंडीशंस है इसकी। तो psoriasis is a long lasting, long lasting, जल्दी खत्म नहीं होती, अगर हो जाए तो जल्दी खत्म नहीं होती है, लॉन्ग लास्टिंग है, नॉन कॉन्टेजियस, वेरी इंपॉर्टेंट। बाकी जो डिजीज है वो कॉन्टेजियस है, कॉन्टेजियस, नॉन कॉन्टेजियस। कॉन्टेजियस का मतलब जो छूने से फैल जाए, और नॉन कॉन्टेजियस मतलब ऐसे नहीं फैलेगी ये, ठीक है ना, टच करने से नहीं फैलती है। क्यों? क्योंकि ये ऑटो इम्यून डिजीज है। उस सिस्टम जिस, जिस इंसान को ये ना, उसके अंदर का इम्यून सिस्टम गड़बड़ हो गया, तो छूने से तो नहीं फैल रही है। बात समझ में आ गई? ठीक है। कैरेक्टराइज बाय, कैसे पहचान में आएगी? बाय रेज्ड एरिया। रेज्ड मतलब उभार, वो चीज उठ जाती है हल्की हल्की स्किन में, ऑफ एबनॉर्मल स्किन, जो स्किन होती है एबनॉर्मल, अजीब सी हो जाएगी और वो बाहर की तरफ आ जाएगी, ऐसा लगेगा कि उठ गई है ऊपर को। These areas are red, pink, जो उठे हुए पार्ट होते हैं वो लाल हो सकते हैं, गुलाबी हो जाएंगे, पर्पल हो जाएंगे, ड्राई सूखे सूखे हो जाएंगे, इची खुजली होगी, या स्केली, जैसे मछली की खाल देखा ना उतरती है स्केली, ऐसे खाल से जैसे उतरती है, हमारे होंठ जब फट जाते हैं खाल उतरती है, इस टाइप से स्केली हो जाएगी। Psoriasis varies in severity, severity अलग अलग हो सकती है कम ज्यादा का, फ्रॉम स्मॉल लोकलाइज्ड, छोटा और एक ही एरिया में, टू कंप्लीट बॉडी कवरेज, यहां तक कि पूरी बॉडी भी, भी फैल सकता है, ठीक है। टाइप्स ऑफ psoriasis की बात करें, समझने के लिए है ये। टाइप्स ऑफ psoriasis पांच टाइप से है, ठीक है। Plaque, plaque psoriasis, guttate psoriasis, pustular, pustular मतलब जिसमें पस पड़ जाता है, इनवर्स psoriasis एंड एरिथ्रोडर्मिक, है ना, यहाँ पे लाल रेडपन आ जाता है, जो ब्लड वेसल्स होती है तो लालपन सा दिखाई पड़ता है, ठीक है। तो देखो यहाँ थोड़ा मेंशन भी कर दिया मैंने, plaque psoriasis also known as psoriasis vulgaris make up about 90% of the case, लगभग 90% केस ये वाले होते हैं। It typically present as red patches, लाल लाल धप्पे से पड़ जाते हैं, विद व्हाइट स्केल्स, है ना, सफेद सफेद स्केल्स, परत जो होती है ऊपर की सफेद हो जाती है। On the top areas of the body most commonly affected are the back of the forearm, forearm है ना हमारे पास ये, इसका बैक, शिन्स, नेवल एरिया, पेट का एरिया और स्काल्प जो हमारा सर होता है, ठीक है ना। गुटेट psoriasis है ड्रॉप शेप्ड लेसेंस, ठीक है, गुटेट है ड्रॉप शेप, एक ड्रॉप शेप का ड्रॉप गिर रहा हो इस टाइप का लेसेंस मतलब जख्म टाइप का रहता है। Pustular psoriasis present, uh, present as small non infectious pus filled blister, इनके अंदर पस भरा हुआ होता है, ठीक है। Inverse psoriasis form red patches in the skin fold, skin के जो फोल्ड्स होते हैं वहां पर रेड पैचेस से बन जाते हैं। और erythrodermic psoriasis occurs when the rash become very wide spread, जो रैश होता है खुजली वाला लालपन वो पूरा फैल जाता है and can develop from any of the other type, और ऊपर में से किसी और टाइप में से ये डेवलप होता हुआ बन जाता है। Finger nails and toe nails are affected in most people, इसमें ज्यादातर फिंगर नेल और, आ, टो नेल, टो यानी कि हमारा जो घुट-, आ, पैर का अंगूठा होता है वो नेल अफेक्टेड हो जाता है। With psoriasis at some point in time, जिसमें include pits in the nail, nail में ऐसे गड्ढे टाइप से दिखाई पड़ेंगे, ठीक है, और changes in the nail colour, यहां तक कि नाखूनों का कलर भी चेंज हो सकता है। तो पांच वैरायटी है, जस्ट समझने के लिए है, अभी इसको याद नहीं करना क्योंकि, आ, टाइप्स नहीं पूछता जनरली, डेफिनेशन आ जाएगी इसकी, डेफिनेशन के बाद सीधा अपना क्या आएगा, एटियोपैथोजेनेसिस आती है, यानी कि हम एटियोलॉजी बताएंगे। एटियोलॉजी क्या है, the cause of psoriasis is not fully understood, अभी तक नहीं पता है। It's thought to be an immune system, समझा जाता है कि एक इम्यून सिस्टम की वजह से होता है, गड़बड़ी की वजह से होता है। Where infecting fighting cells attack healthy skin, जो इन्फेक्शन फाइटिंग सेल्स होते हैं, जो इन्फेक्शन को फाइट करते हैं, यानी बॉडी में इन्फेक्शन होता है उसको जब मारते हैं हमारे इम्यून सिस्टम, वो गलती से हमारे हेल्दी स्किन को भी चोट पहुंचाना शुरू कर देते हैं by mistake. Researchers believe that both genetic and environmental factor, genetic और एनवायरमेंटल फैक्टर यहां पर रोल प्ले करते हैं psoriasis को प्रोड्यूस करने में। The condition is not contagious, ये कॉन्टेजियस नहीं है, छूने से नहीं फैलेगी, ठीक है। अगर हम कुछ बात करें कॉज की, तो पहला है इडियोपैथिक, पता ही नहीं है क्यों हो गया। जेनेटिक हो सकता है, ऑटोइम्यून हो सकता है, इन्फेक्शन हुआ हो कोई उसकी वजह से ही अचानक से psoriasis हो गई हो, इंजरी चोट लगी हो स्किन में उसकी वजह से psoriasis हो गई हो, या चेंजेस इन क्लाइमेट, क्लाइमेट में चेंजेस हो उसकी वजह से psoriasis हो गई हो। तो ये तमाम कॉजेज हैं, वैसे एग्जैक्ट कॉज नहीं पता चल पाता है, ठीक है। तो लेकिन इन सब चीजों में देखा गया कि ऐसा होता है। पैथोजेनेसिस की बात करें तो वेरी सिंपल, ठीक है, इसी टाइप का फ्लो चार्ट बना लोगे एक तुम लोग। तो क्या कह रहा है पैथोजेनेसिस में, याद रखना बेटा इसको, बहुत ज्यादा अंदर घुसने की कोशिश मत करना, ठीक है, वरना चक्कर में पड़ जाओगे। तो एनवायरमेंटल ट्रिगर या जेनेटिक ससेप्टिबिलिटी, एनवायरमेंट या जेनेटिक की वजह से क्या हो गया, ट्रिगर हो गया। केराटिनोसाइट इंजरी, केराटिनोसाइट्स, केराटिन जो हमारे यहाँ पे स्किन के सेल्स होते हैं वो क्या हो, इंजर्ड हो जाते हैं। इंक्रीज्ड एंटीजन प्रेजेंटेशन, और जो एंटीजेंस होते हैं ना उसको, उसका प्रेजेंटेशन यानी कि एंटीजेंस को ला ला करके किल करने वाली प्रोसेस बढ़ जाती है ऑटोमेटिक, ठीक है ना। यानी कि एंटीजन प्रेजेंटेशन, छोटी मोटी चीजें हैं, मतलब हमारा एक तरह से एंटीजन क्या होता है जिसको एंटीबॉडी मारती है, ठीक है ना। तो वो कहीं ना कहीं एंटीजन का प्रेजेंटेशन बढ़ने का मतलब क्या, हमारा इम्यून सिस्टम ज्यादा एक्टिव हो रहा है। Increase production of pro inflammatory, जो प्रो इंफ्लेमेटरी सेल्स होते हैं, interleukin I L twenty three, interleukin twelve, interleukin seventeen, ठीक है, इंटरफेरॉन, ट्यूमर नेक्रोटिक फैक्टर, ये सारे जो हमारे इंफ्लेमेटरी सेल्स हैं जो स्टार्टिंग में आकर के अटैक करते हैं, ये क्या होते हैं, इनका प्रोडक्शन बढ़ जाता है, ठीक है। यानी कि साइकिल यहां से स्टार्ट होती है, पहला पॉइंट, ये दूसरा पॉइंट, फिर ये तीसरा पॉइंट, ठीक है। फिर क्या हुआ, एक्टिवेशन ऑफ टी सेल्स, इनके प्रोडक्शन बढ़ने के बाद क्या होते हैं, टी सेल्स एक्टिवेट कर दिए जाते हैं, माइलॉइड डेंड्राइटिक सेल्स। ये डेंड्राइटिक सेल वही होते हैं जो दुश्मन को ला ला के दिखाते हैं, भाई दुश्मन आ गया, दुश्मन आ गया, टी सेल जाग जाओ, टी सेल जाग जाओ, ठीक है। तो इसलिए मैं कह रहा हूं बहुत ज्यादा डीप में जाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ समझ लो लिखने के पर्पज से। लीडिंग टू टी एच वन, यानी कि टी हेल्पर वन, यहां पे भी सेल्स की वैरायटी मैंने कहा ना, घुसोगे अंदर तो सागर है पूरा। Helper cell one and T helper cell seventeen, ये एक्टिवेट होते हैं और प्रोलाइफ्रेशन, इनका फलना फूलना नहीं बढ़ने लगते हैं ये, ठीक है। होगा क्या, इनको बढ़ने से I L twenty two और I L seventeen produce होते हैं। अब increase production of beta defensin and chemokines and C C L twenty, इनका प्रोडक्शन बढ़ जाता है। और एपिडर्मल एकेंथोसिस, एपिडर्मल मतलब स्किन के ऊपर एकेंथोसिस, एक तरह से पैचेस, धप्पे या रैशेस पड़ने शुरू हो जाते हैं। एंड एबनॉर्मल केराटिनोसाइट प्रोलाइफ्रेशन, जो ऊपर की सेल्स है वो अजीबोगरीब तरीके से बढ़ती है, धप्पे पड़ रहे हैं, गड्ढे पड़ रहे हैं, लालपन हो रहा है, ठीक है। और फिर जो कंडीशन ऊपर हमने दिखाई, जैसी ये वाली कंडीशन क्रिएट होती है तो ये वाली कंडीशन क्रिएट होने की वजह से ऊपर में से कोई एक कंडीशन क्रिएट हो जाती है। क्लियर है? तो इसको स्टेप में स्टेप लिख दोगे, कोई चीज बहुत ज्यादा समझ में नहीं आए तो बस छोड़ देना है, केवल पॉइंट याद करके लिखने से मतलब है, समझ लो, मैं ये नहीं कह रहा कि मत समझो, लेकिन क्योंकि यहां घुसने का मतलब है कि फिर यहां पे टी सेल और बी सेल उसके अंदर डीप में घुसना पड़ेगा, तो बेटर ये है थोड़ा बहुत अगर समझ में आता है कि हाँ हेल्पर सेल नाम की कोई चीज होती है तो उसमें भी वैरायटीज होती हैं, तो उनको बस याद कर लो फिलहाल, ठीक है। पैथोजेनेसिस हमें वैसे भी याद करनी है, बहुत ज्यादा डीप और डिटेल में घुसने की जरूरत नहीं है, वरना चक्कर में पड़ोगे, ठीक है। उसके बाद फिर कुछ है ही नहीं इसमें, सिंपल अपना क्या क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन देख ही लिया हमने। First sign is red spot, सबसे पहले हमको क्या दिखाई पड़ेगा, रेड स्पॉट दिखाई पड़ेगा बॉडी के ऊपर। पैचेस थक, थक्के से दिखाई पड़ेंगे, स्किन इज ड्राई, सूज जाएगी, इन्फ्लेम हो जाएगी, है ना। कवर विद सिल्वरी फ्लेक्स, है ना, सिल्वर सिल्वर कलर का ऐसे ना जैसे रूखा रूखापन सा आता है, वो आना स्टार्ट हो जाएगा। Raised and thick skin, skin हल्की सी उठ जाएगी और वो बड़ी मोटी मोटी सी हो जाएगी। पेन होगा, इचिंग खुजली हो सकती है, बर्निंग जलन हो सकती है। क्रैक्ड एंड ब्लीडिंग पॉइंट्स, है ना, जगह जगह पे क्रैक पड़ जाएंगे, ब्लीडिंग पॉइंट्स बन जाएंगे, हल्का फुल्का सा ब्लड, मतलब बहुत बहेगा नहीं, लेकिन हाँ ब्लड जैसा आना, जैसे नहीं कहीं पे हल्का सा कट लगता है ब्लड सा आता है। If the scales are scraped away, ठीक है, ये ब्लीडिंग पॉइंट क्यों, अगर खुजला दोगे और ये स्केल्स हट जाती हैं, है ना, रूखापन होता है, खुजा देते हैं हम लोग बहुत ज्यादा कई बार, तो वहां पे क्या ब्लड आना स्टार्ट हो जाएगा। Yellow discolouration, pitting and thickening of nails, जो नेल है वो येलो कलर के हो जाएंगे, उसमें गड्ढे टाइप आएंगे, नेल थोड़े से मोटे से हो जाएंगे। Are noted if they are affected, अगर नेल्स अफेक्टेड होते हैं तो उनके अंदर ये सारा चीजें दिखाई देना स्टार्ट हो जाएंगी। क्लियर है? ठीक है, नॉन फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट क्या है, हम लोग इमोलिएंट्स का इस्तेमाल करते हैं। इमोलिएंट्स एक टाइप के लोशंस होते हैं जिसको जब लगा लेते हैं तो बड़ा अच्छा सूदिंग सूदिंग सा लगता है, ठंडा ठंडा सा लगता है, ठीक है। तो एक तरह का लोशन होता है। Used during therapy free periods to, use during therapy free periods, ठीक है, टू मिनिमाइज, जिस समय थेरेपी चल रही होती है उस समय हम लोग इसका इस्तेमाल कर रहे हैं to minimize skin dryness that can lead to early recurrence. Skin को ये सूखने नहीं देती, स्किन को मॉइस्चराइज करके रखती है। These agents hydrate, hydrate रखेंगे stratum corneum and minimize cutaneous trans epidermal water loss. अब यहाँ थोड़ी टर्मिनोलॉजी हैवी हो गई। स्ट्रेटम कॉर्नियम लेयर होती है सबसे ऊपर की स्किन की, ठीक है ना। टाइप करोगे स्ट्रेटम कॉर्नियम और डालोगे तो इमेज निकल के आ जाएगी। स्किन की पूरी परत होगी तो सबसे ऊपर की लेयर दिखा रहा होगा तुम्हें स्ट्रेटम कॉर्नियम, ठीक है। मिनिमाइज क्यूटेनियस, क्यूटेनियस और सब क्यूटेनियस जो इंजेक्शन लगता है क्यूटेनियस और फिर नीचे एक सब क्यूटेनियस, तो क्यूटेनियस वाली जो लेयर है ट्रांस एपिडर्मल वाटर लॉस उसको रोकता है ये। Hydration causes the stratum corneum to swell and flattens the surface contour, ठीक है ना। हाइड्रेशन की वजह से क्या होगा, स्ट्रेटम कॉर्नियम थोड़ा फूलेगा और फ्लैट हो जाता है, उसका सरफेस के जो कंटोर्स होते हैं एकदम हैवी उभार होते हैं ना, वो थोड़े से प्लेन से हो जाएंगे, ठीक है। फिर आगे क्या कह रहा है, इफेक्टिव एज मॉइस्चराइजर्स, ये उतना ही इफेक्टिव है जितना मॉइस्चराइजर, लेकिन मॉइस्चराइजर लगाओगे तो काम नहीं करेगा, ठीक है ना, इमोलिएंट्स अलग ही होते हैं। Decrease binding forces within the horny layers, जो हॉर्नी लेयर्स होते हैं उनके बीच में बाइंडिंग लेयर्स को कम करेगा, जिससे अगर एक लेयर हटती है तो दूसरी लेयर उसको खींच के नहीं आएगी। Enhance desquamation and eliminate scaling, ठीक है ना। डिस्क्वेमेशन का मतलब एक तरह से हो गया कि आपका जो है ना, जो क्या कहते हैं इसको हम लोग, जो अपना ये होता है ना, डिस्क्वेमेशन क्या है कि जो ऊपर की जो परत है वो अपनी उतारेगा धीरे धीरे, एंड एलिमिनेट द स्केलिंग, जो ऊपर की स्केलिंग आ गई है गंदी सी उसको हटाना शुरू कर देगा। Increase pliability of skin, skin की प्लायबिलिटी, प्लायबिलिटी का मतलब स्किन को थोड़ा मुलायम करना स्टार्ट करेगा। हैव एंटी प्रूराइटिक, खुजली नहीं होने देगा। And possess mild vasoconstrictor activity, ठीक है ना, हल्का सा ब्लड वेसल को थोड़ा सा कॉन्स्ट्रिक्ट भी करेगा, करेगा ये, ठीक है। तो ये एमोलिएंट ही सबसे ज्यादा इस्तेमाल किए जाते हैं, ओके। देन आता है, यानी कि हम यहाँ लिख सकते हैं कि हमको स्किन को मॉइस्चराइज करके रखना किसी तरीके से, उसके लिए हम लोग इमोलिएंट का यूज करते हैं। फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट की बात करें तो देखो यहाँ पर ये याद रखना, ये हम लोग आगे भी इस्तेमाल करेंगे जो आने वाली जो पढ़ेंगे डिजीज। कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स, इसके अंदर कौन आता है, हाइड्रोकोर्टिसोन, ट्राई ट्राइएमिसिनोलोन और क्लोबिस्टालो, clobetasol. Vitamin D analogue, vitamin D, ठीक है ना, synthetic form of vitamin D such as calcipotriene and calcitriol. Slow skin cell growth, ये क्या करते हैं विटामिन डी स्किन सेल की ग्रोथ को थोड़ा सा स्लो कर देंगे, ठीक है। रेटिनॉइड इस्तेमाल करेंगे हम लोग, ठीक है। इसका एग्जांपल क्या है ये, tazarotene. Calcineurin inhibitor, calcineurin inhibitor such as tacrolimus and पाइमेक्रोलाइमस, ये क्या करते हैं, calm the rash and reduce scab buildup. जो रैश होता है उसको शांत करते हैं, खुजली नहीं होने देंगे, और जो स्काप रिड्यूस स्केली बिल्डअप, जो स्केल जम जम के थोड़ा मोटा हो रहा है उसको क्या करेगा, कम करेगा। Salicylic acid shampoo and scalp solution reduce the scaling of scalp psoriasis, ठीक है ना, जो हमारे सर के ऊपर psoriasis होगी उसको क्या करेगा, ये रिड्यूस करेगा। Coal tar, coal tar reduces scaling, itching and inflammation. जो कोलतार होता है, कोलतार पता ना कार्बन का होता है, डामर टाइप का जो रहता है, इसके लिए अलग से बनाया जाता है, ठीक है। कोलतार रिड्यूस करता है स्केलिंग, है ना, यानी कि खाल को जो इस खाल के ऊपर खाल बन रही है उसको रोकेगा, खुजली रोकेगा और इन्फ्लेमेशन रोकेगा, स्वेलिंग वगैरह आ रही है तो उसको कम करेगा। लाइट थेरेपी दी जाती है, जैसे कि सनलाइट, ठीक है, यहाँ पे डैश लगाना है। Brief daily exposure to sunlight, जिसे हम हेलोथेरेपी भी कहते हैं, माइट इंप्रूव psoriasis. हल्का हल्का सनलाइट दिया, दिया जाता है उसको, ब्रीफ एक्सपोजर 10 मिनट 5 मिनट के लिए, ठीक है। फिर है geokerman therapy, an approach that combines coal tar treatment with light therapy is called geokerman therapy, ठीक है ना। उससे क्या है, कोलतार और लाइट की अगर थेरेपी कंबाइंड दी जाती है उससे और भी ज्यादा जल्दी इंप्रूव होती है चीजें। यूवीबी ब्रॉडबैंड, ठीक है, अल्ट्रावायलेट बी जो रेडिएशन होता है, ठीक है। Control doses of UVB broadband light from an artificial light, artificial source of light रहता है जो क्या निकालता है, यूवीबी निकालता है, उसको हम लोग क्या करते हैं, स्किन के ऊपर डालते हैं। Can treat single psoriasis patches, जो एक सिंगल पैच होता है उसको हम ट्रीट कर सकते हैं। Wide spread psoriasis and psoriasis that does not improve with topical treatment, ठीक है ना। सिंगल psoriasis पैचेस को ठीक कर सकते हैं, वाइड स्प्रेड psoriasis जो फैला हुआ है, ठीक है, और ऐसा psoriasis जो कि इंप्रूव नहीं हो रहा है टॉपिकल ट्रीटमेंट, जो ऊपर के लोशन वगैरह लगाने से, तब हम ज़्यादा ट्रीटमेंट दे सकते हैं। सोरेलन प्लस अल्ट्रावायलेट ए, तो सोरेलन का पी अल्ट्रावायलेट ए, ठीक है ना। सोरेलन क्या है, this treatment involve taking a light sensitizing medication. जो सोरेलन है एक तरह की मेडिसिन होती है before exposing the affected skin to UV light, ठीक है ना। तो ये जो मेडिकेशन ली जाती है, ठीक है ना, और इसके बाद फिर यूवी लाइट से एक्सपोज किया जाता है, तो इसका इफेक्ट और भी ज्यादा अच्छा आता है इस दवाई का, ठीक है। देन ओरल, तुम लोग चाहो तो ये याद करें, स्टीरॉइड्स हैं जो ऊपर लिखे हुए थे मैंने, रेटिनॉइड्स ऊपर लिखा हुआ था। बायोलॉजिक्स क्या होते हैं, जो डायरेक्ट उसी चीज को टारगेट करेंगे जहां पे टारगेट करना है, ठीक है ना, और किसी को टारगेट नहीं करते हैं, जो कि बायोटेक्नोलॉजी से बनाई जाती है चीजें, पहले भी डिस्कस कर चुका हूं, जिसमें एप्रीमालास्ट, इटानरसेप्ट, इनफ्लिक्सीमैब, एडालिम्यूमैब, ठीक है ना, ये याद कर लो कुछ। देन मीथोट्रीजेट है और साइक्लोस्पोरिन है, ये कुछ दवाइयां हैं जो हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे ट्रीट करने के लिए यूज करते हैं, ठीक है। तो तीन तरीके से ट्रीटमेंट है। टॉपिकल थेरेपी, टॉपिकल मतलब ऊपर लोशन लगाएंगे, ठीक है, जैसे कोर्टिकोस्टेरॉइड और रेटिनॉइड, इन्हीं की मेडिसिन ओरल, इनको खा भी सकते हैं हम लोग, ठीक है ना। लाइट थेरेपी आ गई और ओरल स्टीरॉइड और रेटिनॉइड को हम लोग खा भी सकते हैं, दोनों तरीके से बनता है, ऊपर लगाने के लिए भी बनता है और खाने के लिए भी बनता है, ठीक है।
तो ये इस तरीके से हमारा एक छोटा सा चैप्टर कवर अप हो जाता है, चैप्टर नहीं सॉरी लेक्चर, ठीक है। बाद बाकी ये अपना ऐप है, ठीक है, ऐप का आप लोग यूज कर सकते हैं, काफी ज्यादा बच्चे इसका लेकर के फायदा उठा रहे हैं। ये मेरा नंबर है, नोट्स डिस्क्रिप्शन में मिल ही रहे हैं आप लोगों को, ठीक है ना। किसी भी तरह कोई हेल्प चाहिए मुझे कॉल करो, जो मैं कर सकता हूं, जो मेरी पहुंच में है वो हेल्प मैं आप लोगों की जरूर करूंगा। लेकिन मैं, मैं हेल्प करूं उसके लिए आपको एक हेल्प करनी होगी, क्या रिवीजन करना होगा, पढ़ते रहें और रिवाइज करते रहें। All the best.